नमस्कार दोस्तों, स्टडी पॉइंट Yj में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम CTET-2019 का प्रीवियस ईयर का पेपर सॉल्व करने वाले हैं। इसके अंदर हम पर्यावरण और Hindi के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। इससे ये इसका भाग दो है। इससे पहले एक वीडियो बनाई गई है, उसमें बाल विकास और गणित के प्रश्न हल किए गए हैं प्रीवियस ईयर के। तो चलिए इस वीडियो में हम पर्यावरण और Hindi के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जो पूछे गए थे। तो पहला प्रश्न जो पूछा गया है वो था कि निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन के लिए के संदर्भ में सही है। तो सही आंसर बताना था पर्यावरण अध्ययन के अंदर। तो चार ऑप्शन आपको जैसा कि हर क्वेश्चन में मिलते हैं दिए गए थे। उसका राइट आंसर था एक से दो की कक्षाओं के लिए भाषा और गणित के माध्यम से पर्यावरण अध्ययन पढ़ाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था वो है बच्चों को पर्यावरण अध्ययन को सीखने के लिए खोजने के द्वारा पर्याप्त समय दिया जाता है, यह इंगित करता है। तो यह इंगित क्या करता है? आंसर बी इसका राइट था, पर्यावरण अध्ययन बाल केंद्रित है, ये ये इंगित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यावरण अध्ययन कक्षाओं में तीन से पाँच के लिए एक विषय क्षेत्र है जो संकलित करता है। तो क्या संकलित करता है तीन से पाँच की कक्षाओं के लिए एक विषय क्षेत्र? पर्यावरण शिक्षा, सामाजिक अध्ययन और विज्ञान की अवधारणाओं और मुद्दों को। ये इसका राइट आंसर था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है पूछा गया वो है निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के लिए वांछनीय गतिविधि है? तो पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के लिए जो गतिविधि होनी चाहिए वो थी विभिन्न कक्षाओं के बहुसांस्कृतिक क्षेत्रों का संबोधित कराना। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन में बच्चों के द्वारा ज्ञान की रचना में महत्वपूर्ण है? तो चार ऑप्शन आपको दिए गए थे। पहला, बच्चों को सक्रिय भाग लेना, बच्चों के समुदाय के सदस्य, पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तकें या पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तकें में दी गई व्याख्या और परिभाषा। तो इसका राइट आंसर डी वाला, ए बी सी हमारे ये तीनों राइट आंसर थे इसमें कि बच्चों की सक्रिय भाग लेना, समुदाय के सदस्य होते हैं, पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तकें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया वो है निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम में पाठ्यक्रम के सुझावित प्रकरणों का उप प्रकरण है? तो उप प्रकरण है किसका? प्रकरणों का उप प्रकरण पूछा गया था, तो वो है क्या? जानवर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है वो देखते हैं हम आगे। पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के द्वारा बच्चों को जानवरों का अवलोकन उनके चित्र बनाने की को प्रेरित करने का उद्देश्य है। तो उद्देश्य जो था होता है वो है बच्चों में सृजनात्मक का विकास करना सही है, बच्चों में अवलोकन और रचना कौशलों का विकास करना ये भी सही है, बच्चों में सौंदर्यगत संवेदना का विकास करना ये भी सही है। तीनों राइट आंसर मतलब ए बी सी इसका राइट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बच्चों को पर्यावरण अध्ययन सीखने में प्रभावशाली तरीकों से जोड़ा जा सकता है, कैसे? कहाँ? वृत्तांत द्वारा, बिल्कुल सही। कहानियों द्वारा, ये भी सही है। शिक्षक के द्वारा अवधारणाओं की प्रभावशाली व्याख्या और शिक्षक के द्वारा अवधारणाओं का प्रभावशाली प्रदर्शन और व्याख्या। देखिए ए बी सी डी कुछ तो दिया नहीं है, चारों ऑप्शन हमें दिया है ए और बी केवल, तो इसका ए जो, जो है इसका ए आंसर वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा आपका, वृत्तांत और कहानियाँ। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन जो है, वो है निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन को सीखने की सबसे प्रभावशाली संसाधन है? तो प्रभावशाली संसाधन पूछे गए हैं पर्यावरण अध्ययन के लिए, तो वो है परिवार के सदस्य बिल्कुल सही है, समुदाय के सदस्य सही है, समाचार पत्र सही है, कक्षा द्वारा भी सीखा जा सकता है, ये भी सही है वैसे। तो हम देखते हैं, हमको चारों आंसर तो मिल नहीं रहे, ए बी और सी मिल रहा है जो कि तीनों सही थे, तो ये आंसर इसका राइट हो जाएगा। चलिए सेवेंटी क्वेश्चन, निम्नलिखित सीखने के कौन से सिद्धांत का पर्यावरण अध्ययन में अनुसरण होता है? तो पर्यावरण अध्ययन में जो सीखने का सिद्धांत है वह है ज्ञात से अज्ञात की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यावरण अध्ययन में शिल्पकला और चित्रकला को समूह में करके सीखने पर बल दिया जाता है। तो शिल्पकला और चित्रकला को समूह में सीखने पर बल दिया जाता है किसके द्वारा? इसमें आपको फिर से चार दिए गए हैं ऑप्शन, और राइट आंसर बी और सी वाला है, मतलब समूह में सीखना सहपाठी द्वारा सीखने को प्रोत्साहित करता है, समूह में सीखना कक्षा में सामाजिक और अंतःक्रिया को बेहतर करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हम इसमें ये बता रहे हैं कि किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं प्रीवियस, इसलिए ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण रहेंगे कि किस प्रकार के क्वेश्चन बार बार रिपीट भी हो रहे हैं और कैसे पूछे जा रहे हैं, तो आप उसका अध्ययन कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था, निम्नलिखित में ऐसे किसको पर्यावरण अध्ययन में बच्चों के आकलन से दूर करना चाहिए? तो बच्चों के आकलन से किस चीज़ को दूर करना चाहिए, वो है बच्चों के उत्तरों को सही या गलत में आंका जाना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, एक कक्षा पाँच की शिक्षक एक क्रियाकलाप का संचालन करती है जिसमें वह कक्षा के बच्चों से फर्श पर चीनी के कुछ दाने डालने को कहती है और उनको चींटियों के आने का इंतजार करने को कहती है। बच्चों को इस क्रियाकलाप से अर्थपूर्ण सीखने को मिल सकता है यदि शिक्षक शिक्षक क्या करे, बच्चों को क्रियाकलाप का अवलोकन, अनुभव साझा करे और उन पर चर्चा करने के लिए प्रेरित करती है तब। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण अध्ययन में सीखने का रचनात्मक आकलन का साधन नहीं है? तो नहीं है वो है वार्षिक उपलब्धि परीक्षण। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगले जो प्रश्न आए हैं वो मिलान करने थे आपको, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मिलान करने में ये देखा करिए कि आपको कौन सा आता है, भले ही वो एक आए या दो आए, बाकी आप ऑप्शन से राइट आंसर कर सकते हैं। देखिए हांगकांग दिया गया है, एक शहर दिया है और पसंदीदा भोजन दिया है। तो हांगकांग का पसंदीदा भोजन अगर आपको पता होगा तो क्या है, तो वहाँ के लोग ज़्यादातर क्या खाते हैं, पकाया हुआ सांप इसमें से। तो फर्स्ट का आपका फिफ्थ वाला है। केरल, केरल में क्या फेमस है, और कश्मीर का क्या फेमस है, गोवा का क्या फेमस है। तो गोवा का आपको पता है नारियल, तो नारियल का तेल। तो फर्स्ट देख लीजिएगा, फर्स्ट का फिफ्थ वाला और डी का आपका थर्ड वाला, ठीक है। और बाकी आप गैस कर सकते हैं, बी का फर्स्ट हो जाएगा। केरल के लिए क्या है, केरल किसी भी कड़ी के साथ उबला टैपिओका। और कश्मीर, कश्मीर का पसंदीदा क्या है, सरसों के तेल से बनी हुई मछली। इसका ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नीचे दिए गए पक्षियों की कौन सी प्रजाति झटके से अपनी गर्दन पीछे करती है? तो आंसर था उल्लू। उल्लू देखा होगा 180 डिग्री में अपनी पूरी गर्दन क्या होता है, घुमा सकता है।
अगला प्रश्न, नीचे दी गई सूची पर विचार कीजिए। इन्होंने दिया कछुआ, घड़ियाल, कौवा, बत्तख, मछली। इस सूची में निम्न में से निम्न में से कौन सा दूसरों से भिन्न है? तो सबसे अलग जो है वो है कौवा, क्योंकि देखिए कछुआ, घड़ियाल, बत्तख और मछली ये पानी में रह सकते हैं, बाकी कौवा नहीं। नेक्स्ट Question, हाथियों के विषय में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। तो दिया हुए हैं आपको, हाथी बहुत कम आराम करते हैं, एक दिन में केवल दो से चार घंटे सोते हैं, या एक बड़ा हाथी दी एक दिन में दो सौ के जी से अधिक पत्तियाँ और झाड़ियाँ खा लेता है। इन्हें पानी और कीचड़ में खेलना बहुत भाता है तथा इनके शरीर की ठंडक मिलती है। या इन किसी हाथियों के झुंड में सबसे बुजुर्ग हाथी हाथिनी सभी फैसले लेती है। तो इसका राइट आंसर कौन सा है? सी डी ए वाला, मतलब बी वाला रॉन्ग है कि दो सौ के जी तक खा लेता है करके, बाकी सब सही है। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला है, घरों के नीचे दिए गए विवरणों विवरणों पर विचार कीजिए। तो राजस्थान के गाँव के लोग मिट्टी के घरों जिनकी छत कटीली झाड़ियों की होती हैं में रहते हैं। मनाली हिमाचल प्रदेश में घर बांसों के खंभों पर बनाए जाते हैं। लेह में पत्थर के दो मंजिल पर घर बनाए जाते हैं। नीचे की मंजिल पर ज़रूरत का सामान और जानवरों को रखते हैं। तो आपको कथन देखने हैं, इसमें से राइट राइट कौन से हो जाएँगे। तो ए और सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, मनाली वाला गलत आंसर है। तो आप इसमें से गैस करके लगा सकते हैं राइट आंसर अपना। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट Question दिया है, निम्नलिखित में से अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त वेट लिफ्टर कौन है? तो वेट लिफ्टर भारोत्तोलक कहते हैं Hindi में, वो है Karnam Malleswari, right answer C वाला। नीचे दिए गए कौन सा समूह एक जड़ों का है? तो जड़ बतानी है कौन सा समूह था, तो गाजर, चुकंदर और मूली ये जड़ें हैं सभी, तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला है, रेगिस्तानी ओक नाम का एक पेड़ जो पाया जाता है, तो रेगिस्तानी ओक कहाँ पाया जाता है? तो वो राइट आंसर ऑस्ट्रेलिया में। अगला Question, कोई व्यक्ति उनतीस नवंबर 2019 को एक एक्सप्रेस ट्रेन में सूरत गुजरात से नागरकोइल केरल जाने के लिए बैठा। एक ट्रेन सूरत से उन्नीस बज के पैंतालीस बजे चली और एक दिसंबर 2019 को ग्यारह पैंतालीस बजे नागरकोइल पहुँची। यदि सूरत से नागरकोइल के बीच ट्रेन मार्ग की दूरी इक्कीस बीस किलोमीटर है तो इस यात्रा में ट्रेन की औसत चाल कितनी थी? तो औसत चाल निकालनी है आपने। पहले आपको क्या करना होगा, इसका जो समय है आपको देखिए कितने बजे बैठा था, उनतीस नवंबर को इतने बजे बैठा था और एक को, तो ये समय कितना होगा टोटल वो निकाल लीजिएगा, वो हमारा आएगा कितना, इक्कीस बीस ने किलोमीटर कह दिया और हमारा जो समय आएगा वो आएगा चालीस। अब चालीस कैसे आया, देखिए उन्नीस पैंतालीस में चली बजे निकलता है, तो उन्नीस पैंतालीस से आगे बढ़ाइएगा, पंद्रह मिनट करेंगे तो बीस हो जाएंगे पूरे, और बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस, तो चार घंटे पंद्रह मिनट हमें यहाँ से मिल गए।
बाकी वो पहुँचता कब है? एक को। देखिए उनतीस के बाद तीस आता है तो तीस के चौबीस घंटे आप ये और ऐड कर सकते हैं और उसमें आप ग्यारह पैंतालीस और ऐड कर देंगे तो आपको मिलेंगे यहाँ से चालीस घंटे। अब इसे डिवाइड कर दीजिएगा तो और जीरो से जीरो आपका कैंसिल हो जाएगा, चार पंचे बीस, चार तिया बारह, तो किलोमीटर पर आवर इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। 83 क्वेश्चन सॉल्व हो गया है, अब है 84। भारत की आज़ादी से पहले महात्मा गांधी ने जिन दांडी, जिस दांडी के समुद्र तट पर अपनी प्रसिद्ध यात्रा की थी वह भारत के कौन से राज्य में है? तो भारत के जो दांडी जो यात्रा की गई थी वो गुजरात में है, तो राइट आंसर इसका सी वाला हो जाएगा, बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च ज्वर जो तेज बुखार होता है के साथ कंपकपी जिसका उपचार सिकोना पेड़ की छाल से किया जाता है तो वो कौन सा है? तो वो रोग होता है कौन सा? उच्च ज्वर वाला, मलेरिया रोग, ये इसका राइट आंसर। नेक्स्ट है, नेफेंथिस वह पौधा है जो शिकार करता है के विषय में कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन सही है आपको बताना था इसमें से, तो आपको राइट आंसर इसमें से चारों आप देख लेंगे और राइट आंसर जो हमको मिलता है वो हो जाएगा केवल ए और बी वाला। तो ए और बी में क्या क्या दिए हैं वो आप देख लीजिए कि एक पेपर सॉल्व है, इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, इसलिए हम आपको जल्दी जल्दी ये क्वेश्चन बता रहे हैं। ए और बी वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा कि वह पौधा ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत के मेघालय में पाया जाता है। इसका आकार कैसा, घड़े जैसा होता है और इसका मुंह एक पत्ती से ढका होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कहा है चेराव नाच कहाँ के लोग करते हैं? तो जीके के बहुत सारे क्वेश्चन इसमें पूछे जा रहे हैं, देखिए नृत्य से हो गए, ठीक है। तो चेराव नाच आपके मिजोरम का नृत्य है। और अब भारत में कहता है कि तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य कौन से हैं? तो तमिलनाडु के निकटवर्ती आपने मैप देखा होगा, तो केरल, तमिलनाडु ये दक्षिण के राज्य हैं, इस साइड में आएंगे, ठीक है। तो दक्षिण के राज्य हैं तो इसके निकट जो हो जाएंगे राज्य आंध्र प्रदेश, केरल और कर्नाटक, सी इसका राइट आंसर। एनसीएफ से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए थे, इस बार अगर पेपर होगा तो ज़रूर क्या बोलते हैं, जो अभी की शिक्षा नीति बनी है 2020 की, उसमें से बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे आपके, तो वो भी एक बार ज़रूर पढ़ लीजिएगा। एनसीएफ 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से क्या प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन शिक्षण का उद्देश्य नहीं है? तो कौन सा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है? आंसर सी इसका राइट था, वो है पर्यावरणीय समझ के द्वारा बच्चों में सटीक संख्यात्मक कौशलों का विकास करना। क्योंकि पर्यावरण का क्वेश्चन है पर्यावरण से रिलेटेड, तो वो राइट इसका आंसर हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया कि किसी डॉक्टर का घर एक्स पर स्थित है, उसका अस्पताल वाई पर स्थित है, डॉक्टर के घर से अस्पताल जाने के लिए कोई सीधी सड़क नहीं है, अतः डॉक्टर पहले ए पर जाते हैं और फिर एक्स में ठीक पूर्व 600 किलोमीटर की दूरी पर है, फिर वह बी पर जाते हैं, फिर ए के ठीक दक्षिण में 450 मीटर की दूरी पर वह फिर सी पर जाते हैं, बी से ठीक पश्चिम में 120 मीटर की दूरी पर है, अंत में वो वाई पर अपने अस्पताल पहुंचते हैं, सी के ठीक उत्तर में 90 मीटर की दूरी पर है। अस्पताल के सापेक्ष डॉक्टर के घर की दिशा क्या है? तो आपको इसमें क्या करना होगा, सबसे पहले पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण जो दिशाएं होती हैं वो आप क्या कर दीजिए, आप कर लीजिएगा पहले, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ आपको पता होना पता होने चाहिए, ठीक है। तो उसी से रिलेटेड आप एक एक पॉइंट से स्टार्ट कीजिए और उन दिशाओं को बनाना स्टार्ट कर दीजिए, तो आपका राइट आंसर आपको प्राप्त हो जाएगा। उत्तर पश्चिम इसका सही आंसर था। चलिए अब Hindi के क्वेश्चन जो आए थे उनकी बात करते हैं जल्दी जल्दी। देखिए पहला जो दिया हुआ है वो गद्यांश था। गद्यांश से क्या कहा है कि क्या 91 से 99 तक प्रश्नों को हल कीजिए। तो आपको गद्यांश देगा, गद्यांश को आपने पूरा पढ़ना है और उसी के अंदर से जो क्वेश्चंस होंगे वो आपने हल करने होते हैं। यहाँ कहा गया था कि ज्ञान विज्ञान को बहुत अधिक महत्व देने के कारण आंसर था समाज में विभाजन हो रहा है। नेक्स्ट था किशोरावस्था, तार्किकता की प्रधानता और भाव के अभाव में क्या हो रहा है, पतन अपना रही है, तो पतन का रास्ता अपना रही है। इसी में जो अगला क्वेश्चन थे वो था इनमें से कौन सा शब्द समूह से भिन्न है, तो जो भिन्न शब्द है वो था अभिव्यक्ति। नेक्स्ट था आज की तालीम भी इसी दौर के साथ दे रही है, इस वाक्य में निपात है, तो निपात है क्या, भी, ठीक है, तालीम भी करके। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, विकसित शब्द में प्रत्यय है, विकसित शब्द में प्रत्यय क्या होगा, इत। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है अनुच्छेद के आधार पर कहा जा सकता है कि आधुनिक शिक्षा का नतीजा कैसा है, तो आधुनिक शिक्षा का नतीजा आंसर है औसत, औसतन रहा है। नेक्स्ट है आधुनिक शिक्षा में किस विषय को सबसे अधिक महत्व दिया जाता है, तो सबसे अधिक जो विषय को महत्व दिया जाता है वो है विज्ञान। 98 अनुच्छेद के आधार पर हमें किस पर सर्वाधिक ध्यान देने की ज़रूरत है, तो वो है अनुच्छेद के आधार पर कला प्रवृत्ति पर। 99 क्वेश्चन है अनुच्छेद के अनुसार गणित, भूगोल, इतिहास आदि विषय कैसे हैं, तो ये जो विषय हैं वो हैं तर्क प्रधान। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए फिर से इसमें काव्यांश से कविता दे दी गई है, बोलता है कि पढ़कर पूछे गए प्रश्नों को हल कीजिए। तो पांच क्वेश्चन इसमें से आ जाते हैं, तो आपको पांच क्वेश्चन के आंसर राइट बताने हैं और आपको पांच नंबर आराम से मिल जाएंगे। तो यहाँ पूछा था नगपति का विग्रह करें और समास क्या होगा वो बताएं। तो नगपति का है नगो पर्वतों का पति, और इसमें कैसा समास है, कर्मधारय समास। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें जो पूछा गया था वो है कि किस पंक्ति में कहा गया है कि हिमालय शक्ति की ज्वालाओं का ढेर है, आंसर बी वाला पौरुष के पूंजीभूत ज्वाल में। अगला प्रश्न था जिसे जीता ना जा सके उस कविता में उस उसके लिए कविता में कौन सा शब्द प्रयोग हुआ है, तो कविता के अंदर ही एक शब्द यूज़ हुआ होगा, वो था अजेय। नेक्स्ट क्वेश्चन, निस्सीम शब्द में कौन सी संधि है, तो निस्सीम शब्द में विसर्ग संधि है। अब इसकी संधि विच्छेद करेंगे तो निस निस करके नी करके हलंत करके सीम करके आएगा, ठीक है, तो ये कैसा विसर्ग संधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमालय को यतिवर कहकर संबोधित किया गया है क्योंकि वह क्या कर रहा है, हिमालय समस्या का हल ढूंढ रहा है, इसका राइट आंसर था।
लास्ट क्वेश्चन जो इसमें जो पूछा गया था, पाँच क्वेश्चन में सही बताने थे, तो लास्ट हिम किरीट का आशय क्या था? तो हिम किरीट का मतलब था बर्फ़ का मुकुट। का हिम तो पता है आपको, पहले ही पता चल रहा है कि हिम मतलब बर्फ़ है, तो बर्फ़ का मुकुट इसका राइट आंसर था। Hindi में फिर से आपको काव्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्न को हल करना था। एक काव्यांश दिया है आपको फिर से, उसमें जो आपको राइट आंसर होता था वो आपके पाँच प्रश्न कर लिए हैं, ठीक है, हल करने होते थे वो आपने सही से कर लीजिएगा। आपको इसमें से ही दस बारह नंबर तो पहले के कवि वो गद्यांश के और यहाँ से काव्यांश के जो पूछे गए हैं इसमें दस पंद्रह नंबर आपको आसानी से मिल सकते हैं। बाकी देखिए हम क्वेश्चन बना रहे हैं कि रीमा ने तीसरी कक्षा में पढ़ने वाली रीतिका की भाषा क्षमता, भाषा निष्पादन संपद संबंधी क्रमिक प्रगति का ब्यौरा अपने अभिभावक को दिया। रीमा डैश के आधार पर यह जानकारी दी। किसके आधार पर? तो पोर्टफोलियो। पोर्टफोलियो क्या होता है? पोर्टफोलियो के अंतर्गत जितनी भी गतिविधियाँ होती हैं विद्यालय की तो वो रखी जाती हैं, उसे पोर्टफोलियो कहा जाता है। अगला प्रश्न था, पहली कक्षा में डैश भी लिखना के अंतर्गत आता है। तो क्या पहली कक्षा है, फर्स्ट में जब बच्चा होता है तो वो चित्र बनाता है, कलाकारी करता है, ड्राइंग, तो वो भी इसके अंतर्गत आता है, लिखने के अंतर्गत ही आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राथमिक स्तर पर पढ़ना सीखने में सबसे कम महत्वपूर्ण है। तो सबसे कम जो महत्वपूर्ण है वो है इसका उद्देश्य, मतलब पढ़ने का उद्देश्य। अगला प्रश्न जो पूछा गया, भाषा अर्जन क्षमता किसके साथ संबंधित है? तो भाषा को अर्जन करने की क्षमता वो है चॉम्स्की द्वारा संबंधित है। इसमें चार ऑप्शन में से चॉम्स्की राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने में भाषा संबंधी कौन सा संसाधन सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? तो वो है बाल साहित्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, बच्चे अपनी मातृभाषा का प्रयोग करते हुए Hindi भाषा की कक्षा में अपनी बात कहते हैं, यह बात डैश है। तो यह बात क्या है? स्वाभाविक है। अपनी मातृभाषा में बोलेंगे इस बात तो स्वाभाविक ही है। नेक्स्ट है, बहुभाषिकता हमारी पहचान भी है और हमारी डैश और डैश का अभिन्न अंग है, तो हमारी सभ्यता और संस्कृति का अभिन्न अंग भी है। डी इसका राइट आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं। पूछा गया था, प्राथमिक स्तर की पाठ्य पुस्तकों में कार्टून, भाषण, विज्ञापन आदि बच्चों के भाषा क्षमता विकास में डैश है, तो विकास में सहायक होता है। नेक्स्ट पूछा है, पांचवी कक्षा की सुहानी पांचों <clears throat> पांचवी कक्षा की सुहानी पांचों किन्हें आँखों किन्हें आँखें दोनों आदि शब्द लिखती है। आप सुहानी की लेखन क्षमता के बारे में क्या कहेंगे? वह अनुनासिक चिन्ह के प्रयोग के प्रति सजग है। राइट आंसर था। चलिए आगे बढ़ते हैं। विद्यालय में भाषा शिक्षण के लिए कौन सा कार्यक्रम शुरू करते समय सबसे महत्वपूर्ण है? तो सबसे महत्वपूर्ण है बच्चे की सहज भाषाई क्षमता को पहचानना। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, कई बार बच्चे जब स्कूल आते हैं तो दो या तीन भाषाओं को डैश और बोलने की क्षमता से लैस होते हैं। तो इसका राइट आंसर समझने और बोलने की क्षमता से लैस होते हैं। ठीक है, एक तो उनकी खुद की भाषा, एक Hindi भाषा और जहाँ वो रहते हैं वहाँ की भाषा हो सकती है।
अगला है, किसी विषय को सीखने का मतलब है उसकी अवधारणाओं को सीखना और उसकी विषय वस्तु को सीखना। इसका डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्राथमिक स्तर पर बच्चों की भाषा का आकलन करने का उद्देश्य। तो उसका उद्देश्य होता है उसको भाषा का प्रयोग की क्षमता का आकलन करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा भाषा आकलन में सबसे कम प्रभावी तरीका है? तो सबसे कम प्रभावी है वो है श्रुतुलेख। लास्ट क्वेश्चन जो बनता है वो था, आकलन की प्रक्रिया में केवल बच्चों की क्षमताओं का आकलन नहीं होता बल्कि शिक्षक की शिक्षण प्रक्रिया का भी आकलन होता है। यह विचार क्या है? बिल्कुल सही है। तो दोस्तों इसी के साथ ये वीडियो ख़त्म होती है। तो वीडियो पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद। लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।